Hello friends, welcome to our channel. आज जो वर्ल्ड कप में देखा जाएगा तो Pakistan का मुकाबला कनाडा के साथ है। Pakistan अपना शुरुआती दोनों मैच हार कर इस मतलब करीब करीब बाहर के होने की स्थिति में आ गया है। अब देखा जाएगा तो कनाडा की तरफ से और Pakistan की तरफ से देखा जाएगा तो कनाडा के कुछ प्लेयर से Pakistan को बच के रहना पड़ेगा, जिसमें से आपको देखा जाएगा डी हेलिंगर है और एस जफर जो ऑलराउंडर है उनके, और प्लस एन क्रिटॉन बैट्समैन है उनसे, ये तीन player plus G Gordon bowler हैं, उनसे बच के रहना पड़ेगा। अगर उनका ये अगर विकेट ले भी लेते हैं तो ये लोग थोड़ा टिके खेलते हैं, प्लस बॉलिंग में भी ये दोनों थोड़ा घात खतरनाक होते हैं, डी हेलगर और एस जफर। अब बात कर लेते हैं ये मैच कहाँ होने वाला है, तो फिर वही न्यूयॉर्क के स्टेडियम में। न्यूयॉर्क के स्टेडियम में देखा गया है कि तो जितना भी मैच हुआ है करीब करीब एक सौ सैंतीस जो है वो आयरलैंड की टीम ने बनाया था, लेकिन वो भी बहुत ही बमुश्किल बना था। और इंडिया Pakistan में तो एक सौ उन्नीस रन भी चेस नहीं कर पाया Pakistan. और इधर देखा जाएगा तो कल का जो मैच हुआ था उसमें बांग्लादेश ने भी मतलब कि साउथ अफ्रीका को बहुत ही कम पे ऑल आउट कर दिया था, मतलब हंड्रेड टेन के अंदर में आउट कर दिया था। इस तरह देखा जाएगा तो न्यूयॉर्क के पिच पे Pakistan को थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। रीज़न क्या है कि रीज़न उनके ऊपरी क्रम के बल्लेबाज जो हैं रिजवान और बाबर आजम, अगर गलती से दोनों का विकेट गिर जाता है तो फिर Pakistan का मिडिल ओवर का बैट्समैन देखिएगा कि लास्ट तक आपको कोई भी टिक के नहीं खेलता है, जिसके कारण से Pakistan अपना मजबूती खो रहा है। अगर Pakistan इस बैटिंग लाइनअप में थोड़ा सा चेंजेस कर दे, थोड़ा सा चेंजेस कर दे कि बाबर आजम को फर्स्ट या सेकंड डाउन पे उतारेगा तो कम से कम माइंड सेट रहेगा सामने वाले टीम को, विपक्षी टीम को, कि हम कम से कम एक मेरा बल्लेबाज है जो टिक कर खेलेगा और बाद में रन बनाकर जिता सकता है। वो आप फ़खर जमान से ओपनिंग करवा सकते हैं, सदाब खान से करवा सकते हैं, अयूब खान से करवा सकते हैं, किसी के साथ भी ओपनिंग करवा दीजिएगा और मिडिल ओवर में बाबर आजम के साथ आप जा सकते हैं। ये Pakistan टीम का मैनेजमेंट का बात है, हम तो अपना अपना ओपिनियन दिए हैं। अब बात कर लेते हैं दोनों का प्लेइंग इलेवन का। तो कनाडा का देखा जाए तो ए जॉनसन के साथ N Dhalwal, no doubt N Dhalwal बहुत अच्छे बैट्समैन है, ए जॉनसन भी अच्छा बैटिंग करते हैं। अगर शुरुआती में Pakistan के फास्ट बॉलर का दो से चार ओवर अगर टिक गए तो थोड़ा सा लंबा खेल जाएंगे, मीन्स कि आपका एक सौ पच्चीस तीस रन बना देंगे, जिसमें Pakistan फंसने के चांसेज है। फिर पी सिंह है, वो ऑलराउंडर है, फर्स्ट डाउन पे आते हैं, बॉलिंग नहीं कर पा रहे हैं, ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हैं। कभी कभी अगर नीचे का बॉलर पिटा जाएगा तब आएंगे, लेकिन चांसेस बहुत कम है पी सिंह का बॉलिंग करना। फिर डी बाजवा, ये भी अच्छा बैटिंग कर लेते हैं डी बाजवा। फिर एन क्रिटॉन, नो डाउट दो मैच में लगातार अच्छा परफॉर्मेंस किया है। फिर एस मुवा जो विकेट कीपर हैं, इनका भी परफॉर्मेंस बैटिंग में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद फिर आप कहेंगे डी हेलिगर ऑलराउंडर, फिर एस जफर ऑलराउंडर, फिर के सना जो है फास्ट बॉलर है, ये भी Pakistan मूल से आते हैं, फास्ट बॉलर है, थोड़ा सा ये कमज़ोर कड़ी है, लेकिन अगर इस पिच पे, न्यूयॉर्क के पिच पे बॉलिंग करा जाएगा तो वहीं मैं बोल रहा हूँ कि सतर्कता बरतनी पड़ेगी Pakistan टीम को। फिर जुनैद सिद्दीकी, फिर जे गॉर्डन, इस तरह से इनका प्लेइंग इलेवन कनाडा का है। अब बात करते हैं Pakistan का प्लेइंग इलेवन में मेरे ख्याल से कोई चेंजेस नहीं होने वाला है, जो Pakistan इंडिया के साथ खेला गया था वही टीम रहेगी, जिसमें मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम ओपनिंग करने के लिए आएंगे, उस्मान खान, फ़खर जमान, इमाद वसीम, सदाब खान, इफ्तिखार अहमद। मैं शुरू से ही बोलता आ रहा हूँ कि इफ्तिखार अहमद को आप इनको इस टीम से हटा दीजिए, ये कैच भी छोड़ते हैं, रन भी नहीं मारते हैं, तो इस टीम में रह क्या रहे हैं, क्या कर रहे हैं पता नहीं है। Pakistan का मैनेजमेंट क्या कर रहा है हमें जानकारी नहीं है, लेकिन इनको हटा के आप सैम अयूब को मौका दिया जा सकता है। फिर शाहीन शाह अफरीदी, एन शाह, निसम शाह, हारिस रऊफ और मोहम्मद आमिर, ये मतलब ये चार फास्ट बॉलर आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा गेंदबाजी करके Pakistan को भारत के विरुद्ध में मैच में बनाए रखा था। लेकिन कल का मैच होगा बहुत ही क्रूशियल होगा, जिसमें से Pakistan को जीतना ही है और प्लस ज़्यादा अंतर से जीतना है, जिससे कि रन रेट ज़्यादा रहे कि यूएसए की टीम अगर दो टीम जीते रहे और Pakistan का टीम दो मैच जीते रहे तो उसमें रन रेट के हिसाब से Pakistan पहुंच जाए। अभी भी Pakistan के पहुंचने की संभावना है, लेकिन वो बहुत ही कम है। कहीं हो सकता है कल अभी हार कर वो बाहर ना हो जाए, क्योंकि न्यूयॉर्क का पिच है, फेयर प्ले यहाँ करवा रहा है, नहीं कि आपका बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच है। मीन्स कि यहाँ अगर थोड़ा सा टिक के खेलते हैं तो स्कोर जाता है, जैसे कि आपका ऋषभ पंत का भी गया था, मोहम्मद रिजवान का भी स्कोर मारा था तीस पैंतीस रन। कल के मैच में आपको देखिएगा हेनरिक क्लासन ने भी मारा था, टी हृदय ने भी मारा है। आपको स्टार्टिंग थोड़ा सा टिक के खेलना, डेविड मिलर ने मारा था। तो यहाँ थोड़ा सा अगर टिक के खेलते हैं तो दोनों टीम में से कोई भी टीम जीत सकती है। अब बात कर लेते हैं कि दोनों का प्लेइंग इलेवन। अब इसमें मैंने पिछले बार भारत Pakistan का मैच बनाया था, अगर आपने देखा होगा तो उसमें मेरा जो टीम बनाया गया था बहुत ही परफेक्ट टीम बनाया था, क्योंकि मैंने दो टीम बनाया था। अगर Pakistan टॉस जीत के बॉलिंग लेती है और भारत टॉस जीत के बॉलिंग लेता है तो। अब बात करते हैं कि यहाँ कोई भी बॉलिंग लेगा, आपका कोई भी बॉलिंग लेगा, यहाँ Pakistan के चार फास्ट बॉलर को लेना ही पड़ेगा, क्योंकि वो जो है बीच के ओवर है, वो शुरुआती में विकेट ले लेंगे तो चार बॉलर तो उनका रहेंगे ही रहेंगे। इसलिए आप पहला टीम के मैनेजमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहला प्लेयर जो होंगे आपको शाहीन शाह अफरीदी। पिछले मैच में उनको एक विकेट मिला था, ड्रीम टीम के हिसाब से बच चुके थे, लेकिन निचम शाह नो डाउट बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं। हो सकता है कल के मैच में भी इनको अच्छा खासा विकेट मिल जाए। हारिस रऊफ फास्ट बॉलिंग के साथ साथ लाइन लेंथ भी अच्छा रह रहा है इनका, और नो डाउट मोहम्मद आमिर जब से आए हैं वापस आए हैं बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं। पहला मैच में उनको नज़रअंदाज किया गया था, इनसे बोला गया था कि ये जो है आपको Pakistan को मैच हराया था, लेकिन बनवाया था मैच इन्होंने ही। चौथा प्लेयर वो हो गया। पांचवा प्लेयर, अब मैं इधर से बात कर रहा हूँ, ऑलराउंडर में आ जाइएगा डी हेलिंगर, क्योंकि ये कभी भी किसी भी पिच पे आपको विकेट भी लेते हैं और रन भी मारते हैं, तो डी हेलिंगर पांचवें प्लेयर हो जाएंगे। छठे प्लेयर एस जफर, एस जफर सातवें प्लेयर। अब इस तीन में से आपको सिर्फ एक खिलाना है। उस्मान खान तो किसी मैच में चलते नहीं, सिर्फ मारने के चक्कर में रहेंगे, तो मोहम्मद रिजवान या बाबर आजम, किसी टीम में मोहम्मद रिजवान के साथ जाइएगा, दोनों नहीं चलेंगे, मोहम्मद रिजवान या बाबर आजम। किसी टीम में दोनों को रख सकते हैं, किसी टीम में एक को रखिएगा, तो सातवां प्लेयर ही हम रखेंगे उनको। आठ, नौ, दस और एक ग्यारह, ये आपके चार प्लेयर की प्लेयर होंगे। बहुत लोग रखेंगे कि हम आपको कनाडा की तरफ से कम प्लेयर रखेंगे, लेकिन कनाडा के तरफ से अच्छे अच्छे प्लेयर हैं, जिसमें से एन किर्टॉन, ये आपको जो है मिडिल ओवर में बैटिंग को संतुलित देते हैं कनाडा के टीम को, और थोड़ा रुक कर खेलते हैं। किसी भी पिच पे इनका स्कोर थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, तो आठवां प्लेयर में एन किर्टॉन के साथ आप जा सकते हैं।
एन क्रिटॉन के साथ जा सकते हैं। नौवा प्लेयर देखिए, एक विकेट कीपर बल्लेबाज एस मुहा भी हैं, ये भी थोड़ा सा टीके खेलते हैं, लेकिन कल का मैच में मेरे ख्याल से ये थोड़ा सा आउट होने का चांसेस ज़्यादा है। आप एक और बॉलर ऑलराउंडर पी सिंह जो है, पी सिंह के साथ आप जा सकते हैं, क्योंकि किसी मैच में वो चले नहीं है, लेकिन इस मैच में मेरे ख्याल से पी सिंह का बैटिंग आएगा और वो थोड़ा सा चलेंगे, या आप बाजवा के साथ जा सकते हैं, बाजवा नौवा प्लेयर। अब हम लोग बात कर लेते हैं इधर से फ़खर जमान थोड़ा सा स्पीड खेलते हैं, थोड़ा सा फास्ट मतलब कि पिक वाला शॉट खेलते हैं और वो हो सकता है डी हेलिंगर का शिकार हो, लेकिन तब तक जो है आपका स्कोर थोड़ा सा बढ़ा देंगे, तो आपका फ़खर जमान के साथ जा सकते हैं दसवां प्लेयर, या ऑब्लिक में सदाब खान, एस खान। चांसेस है कि आप फ़खर जमान के साथ ही जाइए। अब ग्यारहवां प्लेयर मैं आपको पहले ही बोला था, ये जी गॉर्डन, चेनर सेती या के सना, ये तीनों में से एक प्लेयर के साथ, मैं तो जी गॉर्डन के साथ जाऊंगा, जी गॉर्डन या के सना। इस तरह से देखा जाएगा तो ये आपका प्लेइंग इलेवन, जो आपका ड्रीम टीम का प्लेइंग इलेवन बनेगा, ये परफेक्ट प्लेइंग इलेवन बनेगा कल के मैच के लिए पिच के कंडीशन को देखते हुए। इसमें देखिएगा कि आपको Pakistan की तरफ से बैट्समैन मैंने कम लिया है, रीज़न क्या है कि उनको 25 से 29 पॉइंट लाने के लिए 25 रन 20 रन मारना पड़ेगा और इस पिच पे बहुत ही मुश्किल है, थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए अगर फास्ट बॉलर एक विकेट ले लेता, एक आध कैच ले लेता तो वो ड्रीम टीम का हिस्सा हो जाएंगे। इसलिए मेरा जो पोजीशन है आपका Pakistan से चार बॉलर, इधर से दो ऑलराउंडर, एक बॉलर, मीन्स कि आपका चार दो छः एक, एक सात प्लेयर जो है आपके बॉलिंग के कैटेगरी में आ जाएंगे और बाकी जो एक बैट्समैन एक विकेट कीपर के रूप में मैंने ये टीम बनाया है जो एक परफेक्ट टीम बनाता है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए नो डाउट आपको मोहम्मद आमिर कैप्टन के प्रबल दावेदार रहेंगे रहेंगे, स्टार्टिंग के दो ओवर में विकेट ले या चार ओवर में दो से तीन विकेट लेंगे ही लेंगे। आप डी हेलिगर को भी कैप्टन के साथ जाइएगा, बहुत कम लोग इनको कैप्टन बनाएंगे। रीजन क्या है कि ये कनाडा की तरफ से आते हैं, लेकिन हम लोग को ड्रीम टीम बनाना है। ड्रीम टीम बनाने में हम लोग को जो ऐसा प्लेयर जो ज़्यादा पॉइंट दे, टीम हारे और जीते उससे नहीं मतलब है, जो ज़्यादा पॉइंट दे, तो डी हेलिगर भी आपका ज़्यादा पॉइंट देगा। फिर आपको शाहीन शाह अफरीदी इंडिया के मैच में आपको एक ही विकेट लिए थे, लेकिन इस मैच में मुझे लग रहा है कि दो से तीन विकेट निकालेंगे, जिसमें वो कैप्टन के प्रबल दावेदार रहेंगे। उसके बाद आपका ऊपरी क्रम का जो सात बल्लेबाज होता है, सात, इसमें से आप किसी को भी परमुटेशन कॉम्बिनेशन के साथ बनाकर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन ये तीन आपके परफेक्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन के प्रबल दावेदार होंगे कल के मैच Pakistan और कनाडा के लिए। धन्यवाद।